अगर आपके घर में ये सब दिक्कतें चल रही हों तो समझ जाइए ये पितृदोष हो सकता है। इसके कुछ लक्षण हैं जो कि इस प्रकार हैं। विवाह न होना, पति पत्नी में अनबन होना, गर्भधारण न होना, गर्भधारण होने पर गर्भपात हो जाना, समय से पूर्व संतान का जन्म होना या फिर विकलांग संतान का जन्म होना, व्यसन, दरिद्रता, रोग आदि सभी पितृदोष के लक्षण हैं। पितृदोष के कारणों में जीते जी दादा दादी, नाना नानी और माता पिता को सताना, श्राद्ध कर्म न करना, पितृधर्म को नहीं मानना, संतान को सताना, पीपल वृक्ष काटना, गाय को सताना या गाय की हत्या करना और धर्म विरोधी होना शामिल है। पितृपक्ष क्या होता है, संपूर्ण जानकारी दी गई है, इसे जरूर समझें। श्रीमद् भगवद गीता में बताया गया है कि जो जन्म लेता है उसकी मृत्यु होती है और मृत्यु को प्राप्त होने वाले का जन्म फिर से निश्चित है और यही प्रकृति का नियम है। लेकिन इसमें यह भी बताया गया है कि मृत्यु के बाद शरीर नष्ट हो जाता है, लेकिन आत्मा कभी नष्ट नहीं होती। वह पुनः जन्म लेती है और बार-बार जन्म लेती है। इस पुनः जन्म के आधार पर ही कर्मकांड में श्राद्ध आदि क्रम का विधान बताया गया है। लेकिन अधिकांश लोगों में यह संदेह रहता है कि पूर्वजों में निमित्त दी गई वस्तुएं क्या सचमुच उन्हें प्राप्त होती हैं या नहीं। हमारे द्वारा दिए गए पदार्थ उन तक कैसे पहुंचते हैं? क्या ब्राह्मण को भोजन कराने से पूर्वजों का पेट भर जाता है? न जाने इस तरह के कितने ही सवाल लोगों के मन में उठते हैं, जिनका सीधे तौर पर उत्तर देना शायद संभव नहीं है, क्योंकि कुछ मापदंडों को इस दृष्टि की प्रत्येक विषय वस्तु पर लागू नहीं किया जा सकता। ऐसी कई सारी बातें हैं जिनका कोई प्रमाण न मिलते हुए भी उन पर विश्वास करना पड़ता है। लेकिन वेद, पुराण, धर्मशास्त्र से लेकर पितृपक्ष में होने वाली विधि आदि से वैज्ञानिक मान्यताएं भी जुड़ी हुई हैं, जिनके बारे में हम सभी को जरूर जानना चाहिए। पितृपक्ष में पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध, तर्पण और पिंडदान किए जाते हैं। लेकिन इससे पहले यह जानते हैं कि पितृ कौन हैं। पितरों को लेकर जनमानस के बीच साधारण सी धारणा यही है कि जिनकी मृत्यु हो जाती है वह पितृ बन जाते हैं। गरुड़ पुराण में ऐसा बताया गया है कि मृत्यु के बाद यमलोक पहुंचने के बाद प्रेत आत्मा को कर्मों के अनुसार प्रेत योनि या अन्य योनि प्राप्त होती है, तो वही पुण्य कर्म अर्जित कर देवलोक पहुंचने वाली कुछ आत्माओं को पितृलोक मिलता है। पुराण के अनुसार पितरों को मुख्य दो श्रेणी में रखा गया है, जिसमें दिव्य पितृ और मनुष्य पितृ शामिल हैं। दिव्य पितरों का काम न्याय करना होता है। दिव्य पितृ ऐसे जीवधारियों की आत्मा को कहा जाता है जिन्हें उनके कर्मों के अनुसार मृत्यु के बाद गति प्रदान होती है। इसके प्रधान यमराज हैं, अतः यमराज की गणना भी पितरों में ही होती है। ऐसे में यमराज, अर्यमा, सोम और काव्यवाडनल ये चार दिव्य पितरों की जमात के मुख्य गण हैं, प्रधान हैं।
दिव्य पितरों की जमात में अग्निवृषात, बहिर्षद, आज्यपद, सोमेप, रश्मित, उपदूत, आयंतु, श्राद्धभुक और नांदीमुख जैसे नौ दिव्य पितर है। गीता के एक श्लोक के अर्थ से समझे कि हे धनंजय, नागों में मैं शेषनाग और जलचरों में वरुण हूँ, पितरों में अर्यमा और नियम करने वालों में यमराज हूँ। अर्यमा पितरों में श्रेष्ठ और पितरों के देव हैं। ये महर्षि कश्यप की पत्नी देवमाता अदिति के पुत्र हैं और इंद्रादि देवता के भाई। अश्वनी माह के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा से लेकर अमावस्या तक ऊपर की किरण अर्यमा के साथ पितृ प्राण पृथ्वी पर व्याप्त रहता है। पुराण के अनुसार उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में अर्यमा का निवास लोक है और इनकी गणना नित्य पितरों में की जाती है। श्राद्ध के समय इनके नाम का जलदान किया जाता है क्योंकि इन्हें प्रसन्न होने पर पितृ तृप्त होते हैं। कहा जाता है कि मृत्यु के बाद अतृप्त पूर्वज तीन कारणों से धरती लोक पर आते हैं। वह आकर यह देखते हैं कि हमारे संतान हमारे वंश कैसे हैं। दूसरा कारण यह है कि पितृ देखते हैं कि क्या हमें अन्न जल दिया जा रहा है। और तीसरा कारण यह है कि पितृ देखते हैं कि हमारी मुक्ति के कोई कर्म किए जा रहे हैं या नहीं। भूख भले ही भौतिक शरीर की होती है, लेकिन उसकी अनुभूति से मृतक अतृप्ति महसूस करते हैं। अग्नि को दान किए गए अन्न से सूक्ष्म शरीर यानी आत्मा का शरीर और मन तृप्त होता है। इसे अग्निहोत्री से आकाश मंडल के समस्त पक्षी भी तृप्त होते हैं। तर्पण, पिंडदान और धूप देने से आत्मा की तृप्ति होती है और तृप्त आत्माओं को प्रेत बनकर भटकना नहीं पड़ता है। पितृपक्ष के दौरान पितृ कुओं के रूप में धरती पर आते हैं। शास्त्रों में इस बात का वर्णन भी किया गया है कि देवताओं के साथ ही कोए ने अमृत को चखा था, जिसके बाद यह माना जाता है कि कोओं की मौत कभी भी अप्राकृतिक रूप से नहीं होती। कोई भी बिना थके लंबी दूरी की यात्रा तय कर सकते हैं। ऐसे में किसी भी तरह की आत्मा कोए के शरीर में वास कर सकती है और एक स्थान से दूसरे स्थान पर आ जा सकती है। इन्हीं कारणों के चलते पितृपक्ष में कोओं को भोजन कराया जाता है। वहीं धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक जब किसी व्यक्ति की मौत होती है तो उसका जन्म कोआ यानी योनि में होता है। इस कारण कोए के जरिए पितरों को भोजन कराया जाता है। अथर्ववेद के अनुसार ये न पितु पित्रो पितामह तेभ्य पितृभ्यो नमसा विधेम। अर्थ है कि पितृ, पितामह और प्रतितामहों को हम श्राद्ध से तृप्त करते हैं और नमन कर उनकी पूजा करते हैं। हिंदू धर्म में पितरों के श्राद्ध को महत्वपूर्ण माना गया है और इसे एक कर्तव्य की तरह निभाकर इसका पालन भी करना चाहिए, क्योंकि मान्यता है कि जो लोग पितरों का श्राद्ध नहीं करते उन्हें पितृदोष से पीड़ित होना पड़ता है। ऐसे में यह सवाल उठता है कि पूर्वजों की मृत्यु तो हर धर्म में या हर पंथ में होती है, फिर जब वो अपने पूर्वजों का पिंडदान नहीं करते तो उनके पूर्वज उन्हें कष्ट क्यों नहीं देते? ऐसे में सवाल यह उठता है कि क्या केवल हिंदुओं में ही श्राद्ध करना जरूरी होता है? तो मन में उठे इस सवाल का जवाब तो यह हो सकता है कि हिंदू धर्म के अतिरिक्त अन्य सभी धर्म या संप्रदाय केवल उपासना के लिए जाने जाते हैं। उनके संप्रदाय में श्राद्ध जैसी कोई विधि नहीं होती।
वे अपने मृत पूर्वज का स्मरण करते हैं और उनकी कब्र के पास बैठकर प्रार्थना करते हैं, जो कि एक प्रकार का श्राद्ध ही होता है। पितृदोष के कारणों में जीते जी दादाजी, नानी जी और नाना नानी और माता पिता को सताना, श्राद्ध कर्म न करना, पितृधर्म को न मानना, संतान को सताना, पीपल वृक्ष का काटना, गाय को सताना, गाय की हत्या करना और धर्म विरोधी हो जाना, ये सब शामिल है। पितृदोष होने के कुछ लक्षण बताए गए हैं जो कि इस प्रकार है, जिसमें विवाह न होना, पति पत्नी में अनबन होना, गर्भधारण न होना, गर्भधारण होने पर गर्भपात हो जाना, समय से पूर्व संतान का जन्म होना या फिर विकलांग संतान का जन्म होना, व्यसन, दरिद्रता, रोग आदि सभी पितृदोष के लक्षण हैं। पितृदोष से मुक्ति के उपाय जानिए। अब स्वर्गीय परिजन की मृत्यु तिथि यानी पुण्यतिथि पर गरीबों को वस्तुओं का दान करें और ब्राह्मणों को भोजन कराएं। भोजन में मृत आत्मा की पसंद के कुछ व्यंजन जरूर बनाएं। पीपल वृक्ष में दोपहर के समय जल, फूल, अक्षत, दूध, गंगाजल, काला तिल पितरों का स्मरण करते हुए उन पर चढ़ाएं। पितृपक्ष में अपने पितरों की मृत्यु तिथि के अनुसार उनका श्राद्ध कर्म अवश्य करें और गरीबों को दान करना बिल्कुल न भूलें और दान में अन्न, धन और वस्त्र हो तो ज़्यादा अच्छा है। पितृपक्ष की एक कथा के अनुसार कर्ण की मृत्यु हो जाने के बाद जब उनकी आत्मा स्वर्ग में पहुंची तो उन्हें खाने के लिए बहुत सारा सोना और गहने दिए गए। कर्ण की आत्मा को कुछ समझ नहीं आया। तब उन्होंने देवता से इंद्र देवता से पूछा कि उन्होंने उन्हें भोजन की जगह सोना क्यों दिया गया है। कर्ण को वापस भेजा धरती पर। देवता इंद्र ने कर्ण को बताया कि तुमने तो अपने जीवित रहते हुए पूरा जीवन सोना ही दान किया है, कभी अपने पूर्वजों को खाना दान नहीं किया। तब कर्ण ने कहा कि मुझे अपने पूर्वजों के बारे में पता नहीं था, इसी वजह से मैं ऐसे दान नहीं कर पाया। इस सब के बाद कर्ण को उनकी गलती सुधारने का मौका दिया गया और 16 दिनों के लिए पृथ्वी पर वापस भेजा गया, जहां उन्होंने अपने पूर्वजों को याद करते हुए उनका श्राद्ध किया और उन्हें आहार दान में किया, तर्पण किया और इन्हीं 16 दिन की अवधि को पितृपक्ष कहा गया है। क्या है पितृपक्ष, आइए जानें। पितृपक्ष की अपने कुल, परंपरा और पूर्वजों के श्रेष्ठ कार्यों को याद करने और उनके पद चिन्हों पर चलने का संकल्प लेने का समय है। इसमें व्यक्ति पितरों के प्रति श्राद्ध श्रद्धा के साथ अर्पित किया गया तर्पण यानी जलदान और पिंडदान यानी भोजन का दान श्राद्ध कहलाता है। पितृपक्ष की एक और पौराणिक कथा के अनुसार जोगे तथा भोगे दो भाई थे। दोनों भाई अलग अलग रहते थे। जोगे धनी था और भोगे निर्धन था। दोनों में परस्पर बड़ा प्रेम था। जोगे की पत्नी को धन का अभिमान था, किंतु भोगे की पत्नी बड़ी ही सरल हृदय वाली थी। पितृपक्ष आ जाने पर जोगे की पत्नी ने उससे पितरों का श्राद्ध करने के लिए कहा तो जोगे इसे व्यर्थ का कार्य समझकर टालने की चेष्टा करने लगा, किंतु उसकी पत्नी समझती थी कि यदि ऐसा नहीं करेंगे तो लोग बातें बनाएंगे।
फिर उसे अपने मायके वालों को दावत पर बुलाने के लिए और अपनी शान दिखाने का यह उचित अवसर लगा। अतः वह बोली, आप शायद मेरी परेशानी की वजह से ऐसा कह रहे हैं, किंतु इससे मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं भोगे की पत्नी को बुला लूँगी, दोनों मिलकर सारा काम कर लेंगी। फिर उसने जोगे को अपने पीहर न्योता देने के लिए भेज दिया। दूसरे दिन उसे बुलाने पर भोगे की पत्नी सुबह सवेरे आकर काम में जुट गई। उसने रसोई तैयार की, अनेक पकवान बनाए, फिर सभी काम निपटाकर अपने घर आ गई। आखिर भी आखिर में उसे भी पितरों का श्राद्ध और तर्पण करना था। इस अवसर पर जोगी की पत्नी ने उसे रोका, न वह रुकी। शीघ्र ही दोपहर हो गई। पितृभूमि पर उतरे जोगे भोगे के पितृ पहले जोगे के यहाँ गए तो क्या देखते हैं कि उसके ससुराल वाले वहाँ भोजन करने में जुटे हुए हैं। निराश होकर वे भोगे के यहाँ गए। वहाँ क्या था, मात्र पितरों के नाम पर ही अगियारी दे दी गई। पितरों ने उसकी राख चाटी और भूखे ही नदी के तट पर जा पहुँचे। थोड़ी देर में सारे पितृ इकट्ठे हो गए और अपने अपने यहाँ श्राद्धों की बड़ाई करने लगे। जोगे भोगे के पितरों ने भी अपनी आप बीती सुनाई। फिर वे सोचने लगे कि अगर भोगे समर्थ होता तो शायद उन्हें भूखा न रहना पड़ता, मगर भोगे के घर में तो दो जून की रोटी भी खाने को नहीं थी। यही सब सोचकर उन्हें भोगे पर दया आ गई। अचानक वे नाच नाच कर गाने लगे, भोगे के घर धन हो जाए, भोगे के घर धन हो जाए। सांझ होने को हुई। भोगे के बच्चों को कुछ भी खाने को नहीं मिला था। उन्होंने माँ से कहा, माँ भूख लगी है। तब उन्हें टालने की गरज से भोगे की पत्नी ने कहा, जाओ आंगन में होदी औंधी रखी है, उसे जाकर खोल लो, जो कुछ मिले बांटकर खा लेना। बच्चे वहाँ पहुँचे तो क्या देखते हैं कि होदी मोहरों से भरी पड़ी है। वे दौड़े दौड़े माँ के पास पहुँचे और उसे सारी बातें बताई। आंगन में आकर भोगे की पत्नी ने यह सब कुछ देखा तो वह भी हैरान रह गई। इस प्रकार भोगे भी धनी हो गया, मगर धन पाकर वह घमंडी नहीं हुआ। दूसरे साल का पितृपक्ष आया। श्राद्ध के दिन भोगे की स्त्री ने छप्पन प्रकार के व्यंजन बनाए, ब्राह्मणों को बुलाकर श्राद्ध किया, भोजन कराया, दक्षिणा दी, जेठ जेठानी को सोने चांदी के बर्तनों में भोजन कराया। इससे पितृ बड़े प्रसन्न हुए और तृप्त हुए और आशीर्वाद दिया। कैसी लगी आपको ये सारी जानकारी बताइएगा ज़रूर, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको थोड़ा भी ठीक लगता है तो प्लीज़। धन्यवाद।